तो गाइज मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइज अपनी बातों को हम लोग सबसे पहले Rhea Ripley, Liv Morgan and Dominik की बात करते हुए। तो भाई रिया रिप्ली लिव मॉर्गन का मैच ऑलरेडी कंफर्म था SummerSlam के लिए एंड आज के मंडे नाइट रॉ के एपिसोड में स्टोरी काफी आगे तक बढ़ी है, काफी प्रोग्रेशन हमें देखने को मिला। रिया रिप्ली वापस से Dominik को अपने वश में कर चुकी हैं एटलीस्ट अभी तक एंड लिव मॉर्गन का दिल तोड़ दिया है Dominik ने। लिव मॉर्गन अपने ट्विटर को ब्लैकआउट करके चली जा चुकी है, पता नहीं कहाँ गायब है, अभी डिप्रेस्ड होंगी हो सकता है भाई अरिजीत सिंह के गाने सुन रही होंगी। अब अभी के हिसाब से इतना कुछ आपने मंडे नाइट रॉ में देखा, लेकिन अब इसके आगे क्या, व्हाट्स नेक्स्ट, मैं आपको बताता हूँ। अब इसके आगे होगा रिया रिप्ली के साथ खेल। रिया रिप्ली को लग रहा है कि Dominik मेरा हो गया, लेकिन अभी Dominik खेलेंगे अपना मैसिव मास्टर प्लान एंड उसके बाद लिव मॉर्गन के साथ वो वापस से जाएंगे। अब ये चीज़ अगले मंडे नाइट रॉ में नहीं होगी, ये सीधा आपको देखने को मिलेगी SummerSlam के अंदर। लिव मॉर्गन के साथ जाएंगे Dominik मिस्टीरियो। मोस्ट लाइकली यही वर्किंग प्लान है अभी के हिसाब से बताया जा रहा है कि लिव मॉर्गन एंड Dominik एक साथ आएंगे ही आएंगे, because इन दोनों के साथ आने से डब्ल्यू को बहुत प्रॉफिट हुआ है, बहुत नंबर्स जनरेट हुए हैं, तो पैसे की तो भाई बात ही छोड़ दो। अभी के हिसाब से इनसे प्रॉफिट भी है एंड दूसरा भाई वैसे भी रिया रिप्ली से अलग करना है Dominik को, तो अब रिया रिप्ली से अलग कैसे होंगे? रिया रिप्ली का बिलीव जीत लिया है Dominik ने कि हाँ मैं तुम्हारे ही साथ हूँ, लेकिन इसके बाद वो जो लड़की का चक्कर है ना, वो लिव मॉर्गन का जो चक्कर है वो Dominik के दिमाग में है ही है और Dominik मिस्टीरियो भाई लिव मॉर्गन के साइड आपको जाते हुए देखने को मिलेंगे SummerSlam में, जहां पे वो हेल्प करेंगे। अब या तो बोल दो डायरेक्टली, नहीं तो ऐसा दिखा सकते हैं कि मैं इनडायरेक्ट हेल्प कर रहा हूँ, या फिर हो सकता है ऐसा दिखाना चाहे रिया रिप्ली को कि मैं हेल्प नहीं करना चाह रहा हूँ, लेकिन स्टिल वो लिव मॉर्गन को जिता दें। अब एक चीज़ स्टोरी के अंदर नोट करने लायक ये है, मैंने देखी ये चीज़ तो मुझे लगा आपको बताते हैं कि लिव मॉर्गन Dominik को काफ़ी अलग ट्रीट करती हैं, रिया रिप्ली काफ़ी अलग ट्रीट करती हैं। कहने का मतलब है कि रिया रिप्ली थोड़ी ज़्यादा अग्रेसिव है Dominik को लेके, वो Dominik को परेशान करती हैं। परेशान मतलब ऐसा नहीं कि मार पीट रही हैं पकड़ के, Dominik को थोड़ा सा टॉर्चर करती हैं, थोड़ा डरा सहमा कर रखती हैं, लेकिन वही लिव मॉर्गन काफ़ी केयर करती हैं Dominik की। तो Dominik इस चीज़ को भी देखेंगे कि भाई ये मेरी केयर करती है। अब वो अलग बात है कि लिव मॉर्गन अपने फायदे के लिए केयर कर रही हैं। अभी के हिसाब से SummerSlam में मेन मूव होगा जहां पे Dominik अपना असली गेम खेलेंगे एंड जो आज लिव मॉर्गन को झेलना पड़ा है वो रिया रिप्ली को झेलना पड़ेगा SummerSlam के अंदर। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि CM Punk, Drew McIntyre and Seth Rollins को लेकर। तो SummerSlam के लिए एक और मैसिव मैच कंफर्म हो चुका है, यह CM Punk and Drew McIntyre का, जहां पे स्पेशल गेस्ट रेफरी होने वाले हैं सेथ फ्रीकिन रॉलिंस। अब अभी के हिसाब से मैच तो ऑफिशियल है, लेकिन इस मैच में भाई एक दिक्कत है, वो दिक्कत ये है ना भाई कि इस मैच में जीतेगा कौन। लाइक लोग ऐसे कंफर्म नहीं कह पा रहे हैं कि भाई यही जीतेगा, ऑब्वियस नहीं हो पाती चीज़, जो कि बहुत अच्छी बात है भाई, रेसलिंग के अंदर अनप्रेडिक्टेबिलिटी होनी चाहिए तभी मजा आता है। अब ऐसे में बहुत सारे लोगों को लगता है कि शायद रॉलिंस स्पेशल गेस्ट रेफरी हैं तो मे बी मैकेंटायर जीत जाए, शायद CM Punk हारे, because W W CM Punk को क्लियर ना हराना चाहती हो, इसीलिए शायद सेथ रॉलिंस को इन्होंने रेफरी के तौर पर डाला है because पंक ने एक तरीके से मनी इन the bank के अंदर रॉलिंस को भी कॉस्ट कर दिया। तो अब रॉलिंस की बारी है, हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है एंड I think सबसे ज़्यादा चांसेस इसके ही है। लेकिन इसके अलावा भी भाई इस मैच के लिए एक एंडिंग है जो कि पॉसिबल हो सकती है, वो ये है कि ये वाला मैच नो कॉन्टेस्ट में एंड हो। आई I mean mean, ये अगर ये ऐसी एंडिंग होगी तो लोगों को एंडिंग पसंद नहीं आएगी, लाइक नो कॉन्टेस्ट एंडिंग लोगों को पसंद नहीं आती है। लेकिन हो सकता है डब्ल्यू डब्ल्यू ना ही मैकेंटायर को हराना चाहे और ना ही CM Punk को हराना चाहे। बेसिकली हो सकता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू रिस्क नहीं लेना चाहती दोनों के कैरेक्टर्स के साथ कोई गेम खेल के। अब ऐसा नहीं है कि मैकेंटायर इससे पहले हारे नहीं है, बिल्कुल हारे हैं, लेकिन बात यहाँ पे आ जाएगी कि क्या वो CM Punk से हारे हैं, तो अभी तक नहीं हारे हैं, लेकिन अगर वो SummerSlam में हारेंगे तो उनके लिए लॉस है। एंड अगर CM Punk भी SummerSlam में हारेंगे तो हो सकता है कि CM Punk को भी कुछ इसका खामियाजा भरना पड़े। अब हो सकता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू सेफ रूट में जाए, जो कि भले फैंस को पसंद नहीं आएगा, लेकिन हो सकता है डब्ल्यू डब्ल्यू सेथ रॉलिंस का यूज़ करे एंड मैच को नो कॉन्टेस्ट में एंड कराए, या फिर एक ऐसी कॉन्ट्रोवर्शियल एंडिंग हो सकती है जहां पे CM Punk and McIntyre दोनों क्लेम कर सके कि भाई मैं जीता, वो बोले मैं जीता, तो ऐसी भी एंडिंग हो सकती है। लेकिन मोस्ट लाइकली मैकेंटायर जीतेंगे, बट स्टिल एक एंडिंग है जहां पे कोई नहीं जीतेगा, मैच नो कॉन्टेस्ट में भी एंड हो सकता है। अब आपके हिसाब से परफेक्ट एंडिंग कौन सी है कमेंट करके बताना। देखो मैं तो चाहता हूँ भाई मैकेंटायर जीते, मैं चाहता हूँ कि फ्यूड के एंड में मैकेंटायर जीते, मैं ये नहीं चाहता कि सिर्फ एक मैच जीत के उसके बाद हार गए। मैं चाहता हूँ कि जो मल्टीपल मैचेस होंगे उनमें मेजॉरिटी मैकेंटायर को मिला एंड आखिरी मैच मैकेंटायर जीते, because McIntyre के साथ काफ़ी ज़्यादा अभी हमने देखा रिसेंट में CM Punk ने गलत करा है। सो I hope कि मैकेंटायर जीतें। अगर नहीं जीतेंगे फ्यूड के एंड में तो then I don't know भाई कि फिर मैकेंटायर के लिए इसके बाद क्या डायरेक्शन होगी। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि SummerSlam को ही लेके काफ़ी करीब आ चुका है भाई SummerSlam, तो इसको ही लेके बात होगी, ऑब्वियस सी बात है, दस दिन दूर है, ग्यारह दिन दूर है। अब ऐसे में भाई SummerSlam के अंदर क्या एक और मैच ऐड हो सकता है? ऑलरेडी भाई डब्ल्यू डब्ल्यू SummerSlam के लिए काफ़ी मैचेस अनाउंस कर चुकी है एंड ये बहुत रेयरली होता है कि हमें ये बहुत सारे मैचेस की बात करने की नीड पड़ती है। लाइक रिसेंट टाइम में हमने देखा भाई कि डब्ल्यू डब्ल्यू पेपर व्यू के लिए चार से पाँच मैचेस अनाउंस कर रही थी, लेकिन अभी तक इस पेपर व्यू के लिए सात मैचेस ऑलरेडी कंफर्म हो चुके हैं। Solo Sikoa versus Cody Rhodes, Gunther versus Damian Priest, Nia Jax versus Bayley, Liv Morgan versus Rhea Ripley, LA Knight versus Logan Paul, Sami Zayn versus Bron Breakker, CM Punk versus Drew McIntyre. ये सात मैचेस कंफर्म है एंड अभी भी SummerSlam को दस से ग्यारह दिन बाकी है। तो क्या हमें एक और मैच एक्सपेक्ट करना चाहिए? इसका आंसर है जी हाँ, डब्ल्यू डब्ल्यू ईजिली एक और मैच ऐड कर सकती है कार्ड के अंदर। अब सपोज अगर एक और मैच ऐड करते हैं तो ये एक और मैच किसका होना चाहिए? दो ऑप्शन है मेरे पास, मैं आपको बता सकता हूँ। एक तो काफ़ी अनलाइकली है, वो ये है कि अंकल हाउडी का मैच आप बुक कर दो चैड गेबल के अगेंस्ट, नहीं तो Wyatt Sicks versus Chad Gable and उनकी टीम रख लो। ये एक लाइकली मैच है, हालांकि इसके चांसेस काफ़ी कम है लेकिन हो सकता है। और दूसरा लाइकली मैच है भाई जो कि थोड़ा ज़्यादा लाइकली है, ये अपना टैग टीम चैंपियनशिप का मैच जहां पे Jacob Fatu and Tama Tonga challenge करेंगे डीआईवाई को, तो ये तो पॉसिबल भी है। तो हो सकता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एक और मैच ऐड करे because दस दिन काफ़ी एंड हो सकता है कि दस दिन में एक और अनाउंसमेंट की नीड पड़े SummerSlam के लिए, तो वो अनाउंसमेंट हो सकती है भाई कि डब्ल्यू डब्ल्यू अपना आठवां मैच अनाउंस करे इस प्रीमियम लाइव इवेंट के लिए। क्या आप लोग चाहते हो कि एक और मैच ऐड हो? एंड अगर आपका आंसर यस है तो आप कौन सा मैच ऐड होते हुए देखना चाहोगे, Jacob Fatu and Tama Tonga versus DIY या फिर वाइट सिक्स का मैच और से अंकल हाउडी का मैच। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है डायमंड प्रिस्ट एंड गुंथर को लेकर। तो इनका मैच SummerSlam के लिए कंफर्म है एंड इस मैच के graphic में भाई डब्ल्यू डब्ल्यू ने एक गजब का वॉच करा है। अब इसको क्या बोला जाए भाई, ये तो वॉच कह भी नहीं सकते, इसको क्यों नहीं कह सकते मैं आपको बताता हूँ। हुआ क्या है भाई कि जो graphic इन्होंने मंडे नाइट रॉ में दिखाई वो वीडियो graphic, जो एनिमेटेड graphic है डायमंड प्रिस्ट एंड गुंथर के मैच की, उसमें हुआ कुछ ऐसा है भाई कि डायमंड प्रिस्ट की इन्होंने जो रेंडर यूज करी है वो तो बिल्कुल ठीक है, वो वर्ल्ड चैंपियन है, लेकिन गुंथर की जो रेंडर यूज करी है भाई इन्होंने वो इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियन वाली ही कर दी, यानी कि पुरानी फोटो का यूज कर रही है SummerSlam के मैच कार्ड graphic के अंदर। अभी आप ध्यान से देखोगे तभी आपको ये चीज़ दिखेगी, मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे पॉइंट आउट भी करा गया है एरो लगा के, यहाँ पे आप साफ देख सकते हो कि इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप डब्ल्यू डब्ल्यू ने पहना के रखी है गुंथर को, यानी कि पहले की ही रेंडर। अब क्यों कर रहे भाई समझ समझ नहीं आ रहा, मैं इसीलिए इस चीज़ को बॉच भी नहीं कहना चाहता because botch होता है गलती से। अब आप प्रॉपर एक रेंडर डाल रहे हो भाई, ये गलती से कैसे हो सकता है? आप देखो graphic टीम ने ये चीज़ क्रिएट करी होगी, then फिर इसको अप्रूव कैसे करा हायर अप्स ने, ये मुझे नहीं पता, लेकिन अब यही है बॉच भाई। देख के तो ये चैंपियन वर्सेस चैंपियन मैच लग रहा है, बारीकी से देखोगे आप वीडियो जाके तो आपको दिख जाएगा। अभी के हिसाब से ये एक मैसिव बॉच, टर्बुलेंस कहेंगे इसको, बॉच भी नहीं कहेंगे इसको, स्पॉट करा गया है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में जो कि है ट्राइबल चीफ Roman Reigns को लेके। एक BIG NEWS है Roman Reigns के RETURN को लेके जो कि है मेल्टजर की तरफ से। बताता हूं मैं आपको, लेकिन आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो मैं एक आप चैनल को सब्सक्राइब करो, हम लोग बहुत ज़्यादा करीब है भाई 76.5 के सब्सक्राइबर्स के। थोड़ी सी हेल्प आपकी लगेगी, बिल्कुल फ्री है, एक पैसा नहीं लगेगा। नीचे सब्सक्राइब का बटन है, क्लिक करें, नोटिफिकेशन ऑल पे सेट करें। बात करते हैं ट्राइबल चीफ की, तो भाई मेल्टजर कहते हैं कि उनके सोर्सेस का इंडिकेट करना है कि tribal chief is already expected for SummerSlam, यानी कि अब मेल्टजर के भी सोर्सेस सेम वही एक्सपेक्ट कर रहे हैं जो कि P W insider and P W N ने पहले कहा। इन्होंने क्या कहा था कि Roman Reigns around SummerSlam available हो सकते हैं, लेकिन इनके सोर्सेस का थोड़ा अलग कहना है। इनके सोर्सेस का कहना है कि अराउंड SummerSlam नहीं बल्कि SummerSlam के लिए रोमन एक्सपेक्टेड है। एंड अगर इतने सारे सोर्सेस एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेड कह रहे हैं तो आप ऑलमोस्ट कंफर्म मान लो कि Roman Reigns आपको SummerSlam में देखने को मिलेंगे। तो जो हम पहले से श्योर थे भाई, वो श्योरिटी थोड़ी और कॉन्क्रीट होते जा रही है। फिलहाल इस वीडियो के लिए बस यही कुछ अपडेट्स थी। I hope आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिली हो तो गाइस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसी डब्ल्यू डब्ल्यू की न्यूज़ अपडेट्स जानने को मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।